नमस्ते वच्चो यह चित्र देखो चित्र का अच्छी तरह निरिक्षन करो यह मेले का दुश्य है मेले में मनुरंजन के अनेक साधन दर्शाये गए है और कई तरह की चीजे बीक रही है यह मेला कहा लगा है एक बड़े और खूले मैदान में मेला लगा है मेले के प्रवेश द्वार पर सायता कक्ष बना हुआ है पास ही दमकल विभाग की दो गाडिया खड़ी है दुसरी और एक गोले में रेल की पट्रिया दिखाई दे रही है वहा तीन डिब्बो के साथ रेल का एक इंजन खड़ा है मेले के मैदान के बीच में एक साप सुत्रा बड़ा मार्ग है मार्ग के एक ओर एक बड़ा हिंडोला है इसमें ग्यारह डिब्बे है प्रत्यक डिब्बे में दो लोग बैट सकते है एक अन्य चक्रडोल भी है जिसमें लकडी से बने हाती गोडो आदी पर बैट कर लोग जूल रहे है चक्रडोल के पास ही एक सुरक्षा चवकी है वहा सुचनाये प्रसारित करने के लिए लाउड स्पिकर लगा है चवकी के बाहर खाकी गनिवेश में एक चवकीदार बैटा है कुछ दूरी पर जमीन पर बैटी एक स्त्री खीलोने बेच रही है एक लड़का और एक लड़की अपनी मा के साथ खीलोने खरीद रहे है मारग पर खड़ा हुआ एक गुबारे वाला रंगबी रंगे गुबारे बेच रहा है एक लड़की उससे गुबारे खरीद रही है मारग के दुसरी और एक स्त्री थेले पर रंगबी रंगी चुड़िया बेच रही है दो लड़किया चुड़िया देख रही है पास में ही एक भेल वाला भेल बेच रहा है आगे निशाना लगाने वाली एक दुकान है यहा एक और बंदुक से गुबारे फोडने का खेल है दुसरी और चल्ला फेक कर निशाना लगाने की व्यवस्ता है पास ही पानी का एक प्याव है पानी धंके हुए टोटी दार बर्तनों में है एक गिलास भी टंगा हुआ है वहा प्याव पर बूंद बूंद पानी बचाओ की पट्टी लगी है मेले में जगह जगह कुडे दान रखे गए है इस चित्र पर आधारीत कुछ मौखिक प्रश्न देखेंगे निम्नलिकित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में दो मेला कहा लगा है मेला एक बड़े और खूले मैदान में लगा है गुब्बारे वाला कहा खड़ा है गुब्बारे वाला मैदान के बीच में बड़े मार्ग पर खड़ा है बड़े हिंडोले में कितने दिब्बे है बड़े हिंडोले में ग्यारह दिब्बे है लाउड स्पिकर कहा लगा है लाउड स्पिकर सूरक्षा चवकी पर लगा है पानी बचाने का संदेश कहा दिया गया है पानी बचाने का संदेश पानी के प्याव पर दिया गया है वाला शब्द जोड़कर सबजी वाला चूडी वाला जैसे कुछ और नाम बताओ नाम है फल वाला, चाट वाला, कुलफी वाला, खिलोने वाला, मिठाई वाला आदी चित्र देखो चित्र पहिचानू और नाम बताओ दमकल, चुडिया, कुडादान, चौकीदार, इंजन, गुब्बारे स्वाध्याय किसी देखे हुए मेले का वर्णन अपने शब्द में लिखो धन्यवाद